44 से 54 तक मैंने बोला था paper one. That means ideally you should get approximately 100 से लेके जो भी 110 के आसपास जा रहा है। अब बात यह है कि क्यों नहीं आए, क्या वजह थी, ठीक है। जो मुझे लग रहा है आपकी वजह क्या हो सकती है, सबसे पहली वजह, क्लास में कराए हुए सवाल जब एग्जाम में आ रहे हैं तो वो आप नहीं कर पा रहे हो, शायद आप रिवीजन ठीक से नहीं कर रहे हो, तो पहले आप उस चीज को संभालो। समझ मारी बात? देख, JEE ADVANCED में करे हुए सवाल एज इट इज देखने के, करे हुए सवाल एज इट इज मिल जाए देखने के लिए बहुत बड़ा बोनस है ये। यहीं पे मास्टर की क्वालिटी होती है कि तुम्हें क्या पढ़ाए कि वहां पे आधे से ज्यादा सवाल आपके करे हुए ही आ जाए, बस डेटा चेंज हो। सोच, मैं तुझे सारे ऐसे सवाल दे दूं उसमें एक भी सवाल तेरा करा हुआ ना हो, डेटा भी अलग है और एक भी सवाल करा हुआ ना है, तब तेरी क्या हालत होगी। समझ में? हम तो इस स्थिति से होकर गुजरते थे, हम तो जब jee ADVANCED का पेपर देने जाते थे साला दो सवाल भी मैच नहीं करता था हमारा तो क्लास नोट से, जल्दी जल्दी मार्क्स बढ़ा देते थे, हम अपने हिसाब से करते थे। तुम्हारे केस में इस साल तो देख ले 90 marks JEE ADVANCED as it is class note से डेटा चेंज कर करके आए हैं, इस साल भी होगा, इस पेपर में भी आया है, ठीक। तो मैं आपसे कहना चाहता हूं कि आप एक बार चेक करो मिस्टेक्स कहाँ है। पहली मिस्टेक कहाँ हो सकती है कि सर हम जो है क्लास में जो कराए हुए क्वेश्चंस हैं शायद वो रिवीजन नहीं कर रहे हैं, तो भैया रिवीजन करो, समय निकालो, अपना समय बचाओ। आईआईटी का पेपर है, मजाक नहीं है, आप इसको लाइटली मत लो, आप बहुत हो सकता है लाइटली ले रहे हो, रगड़ना पड़ेगा खुद को, खूब मेहनत करनी पड़ेगी सवालों के साथ, क्योंकि छह सात महीने की बात है बस, और कुछ नहीं है। पहली बात। दूसरी कहां गलती हो सकती है, कैलकुलेशन मिस्टेक। कैलकुलेशन मिस्टेक कैसे ठीक होगी? खूब सवाल लगाओ, खूब प्रैक्टिस करो, निकाल लो पंद्रह बीस मिनट केवल अलग हम कैलकुलेशन की करेंगे। समझ बात? ये होगी दूसरी बात। तीसरी गलती कहां हो सकती है? सिली मिस्टेक्स। आपने सवाल गलत पढ़ लिया, परसेंटेज चेंज की मैथमेटिक्स में सवाल गलती कर दी, ठीक, उसको मिनिमाइज करो आप। कैसे मिनिम, कहां गलती होगी उसको लिख लो, भाई ये गलती कर दी मैंने, यार इस सवाल में मास गलत पुट कर दिया, दो किलोग्राम था मैं चार किलोग्राम पुट कर दिया, सवाल ठीक से नहीं पढ़ा, ये लिखो आप। क्योंकि हर एक गलती से आपने अगर एक एक सवाल भी, दो दो सवाल भी गलत कर दिया, हर एक मिस्टेक से, एक सवाल कैलकुलेशन मिस्टेक से निपटा दिया, दो सवाल, दो सवाल सवाल गलत पढ़ने की वजह से निपटा दिया, दो सवाल आप इसलिए नहीं कर पाए क्योंकि आपने क्लास नोट्स रिवाइज नहीं किया, तो आपके छह सवाल गए। छह का मतलब कम से कम छह चौक चौबीस मान लो, चौबीस नंबर तुम्हारे यहीं चले गए एक पेपर में, दोनों पेपर में अड़तालीस चले गए, अड़तालीस चले गए तो भैया सौ आ रहे थे, अड़तालीस कर दे, पचास नंबर बनने तेरे। हो सकता है तुम्हारे साथ ये हो रहा हो, तो अगर ये हो रहा है तो उस पर काम करो, समझ मारी बात। और नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना कि क्या आपकी दिक्कत थी, क्या आपकी प्रॉब्लम थी, क्योंकि अभी वक्त है। और एक और तीसरा फैक्ट, चौथा फैक्टर और हो सकता है, टाइम का मैनेजमेंट, कि आप पेपर देने तो गए हो लेकिन टाइम में गड़बड़ आ गए हो, समय में कुछ गड़बड़ी हो गई है, मिसमैच हो गया, हड़बड़ा आ गए हो, ठीक। सपोज केमिस्ट्री में ज्यादा समय लग गया, फिजिक्स में पेपर ज्यादा टाइम खा गया, गलत सवाल से पहले भिड़ गए, उस सवाल से पहले भिड़ गए जो करना ही नहीं था, ऐसा भी हो सकता है। समझ मारी बात? तो इस चीज का समाधान वो धीरे धीरे निकलेगा, ये एक बार में नहीं आता है। जब आप पेपर देते रहोगे तो इस चीज का समाधान धीरे धीरे आ जाएगा, इसकी टेंशन आप मत दीजिएगा, ठीक। अभी आप एक अगली बार जाओगे तो आप समझ में आ जाएगा यार ये भारी सवाल है, नहीं करना भाई, पहला आसान सवाल करो। उसके बाद जब सिलेबस खत्म हो जाएगा तो बहुत सारे मॉक टेस्ट दोगे आप, तो वहाँ चीजें सीख जाओगे। मॉक टेस्ट में जब बार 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 दोगे तो आप समझ में आ जाएगा। अब यार हर बॉल पे छक्का थोड़ी ना मारा जाता है यार, है क्रिकेट खेलते हैं तो जो बच्चा पहली, जिसको पहली बार बल्ला थमा के क्रीज पे भेज दो, तो देखा नहीं वो लगान पिक्चर थी, देखा होगा तुमने लगान पिक्चर में, <laughs> ठीक है, सबने देखी होती। वो जो एक बाघा होता है, नाम शायद बाघा होता है, वो आता है, उसका टारगेट ही होता है मैं हर बॉल पे छक्का मारूँगा, क्योंकि मैच ऐसा खेले ही नहीं होते वो लोग। तो आते हर बॉल पे, पहली बॉल पे चौ, चौका छक्का मार दिया, एक्साइटेड, दूसरी बॉल पे मार दिया, फिर आउट होके चले गए। ठीक है, वो फिर वो बाबा जी होते हैं एक लगान पिक्चर में, उनका भी ये टारगेट हो जाता है, तो हर बॉल पे मारूँगा मैं, तो इसलिए आउट होके एलबीडब्ल्यू होके चले चले जाते हैं। लेकिन समझदार क्या सोचता है, नहीं नहीं हर बॉल पे नहीं मारना है, लूज बॉल का वेट करना है, वो नहीं जाना चाहिए, वो मिस नहीं होना चाहिए। वही सवाल वही होता है पेपर में भी, पहला क्वेश्चन टफ आ गया, टफ बॉल आ गई, छोड़ दे उसको, दूसरी टफ आ गई, छोड़ दे, तीसरा होने वाला कर उसको, चौथा बहुत ही आसान है, मार छक्का उस पर, सीधे मार्क्स निकल के आने चाहिए पूरा एकदम, मार चौका उस पर चार के चार मार्क्स आने चाहिए। तो फिर पेशेंस भी रखना पड़ता है एग्जाम में। तुम में से हो सकता है काफी बच्चे वो पेशेंस खो जाते हो, उनको लगता हो कि वो सवाल ही ऐसे उठा लिए उन्होंने जो टफ है, जो टाइम ले रहे हैं, और वही सवाल करने में दस मिनट लगा दिया, और ऐसे दो तीन सवाल उठा लिए तो वही सवाल तेरा आधा घंटा खा गए। अब तुझे फील होगा मैं तो सवाल ही चार पाँच ट्राई किया हूँ और आधा घंटा चला गया, अब क्या हो रहा भाई, कैसे होगा सवाल। तो वहाँ फिर तुम लोग टाइम के साथ गड़बड़ करती है। तो ये मिस्टेक भी आपके साथ हो सकती है। जहाँ तक मुझे लग रहा है जो बातें मैंने बताई यही आपकी मिस्टेक्स होंगी, इसके अलावा आई डोंट थिंक कि कुछ मिस्टेक्स होगी। तो इस पे काम करना है। पहला, क्लास नोट्स अच्छे से फॉलो करने हैं, बढ़िया तरीके से क्वेश्चंस को रिवाइज करना है, क्लास में अटेंटिव रहना है और घर पे जाके क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना है। और ये पेपर देख के समझ गया होगा, नो नीड टू, कोई जरूरत नहीं बड़ी बड़ी किताबें लगाओ, नहीं नहीं, क्लास में जो करा है वो बढ़िया से लगाओ, और जितना क्लास में कंटेंट मैं दे रहा हूँ पीवाईक्यू के फॉर्म में उसे लगाते रहो, उसी से सवाल हो जाएँगे, और उसी से तरह jee mains निकल जाएगा, उसी से तरह jee advanced भी निकल जाएगा। आ रही बात समझ में? तो आज के बाद क्या निष्कर्ष निकला है, क्या क्या गलतियाँ हो सकती हैं, और भी कोई गलती हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। पहली गलती कि भैया क्लास नोट्स के क्वेश्चन ठीक से रिवाइज नहीं किए, पहली गलती आपकी, उसको सुधारना है। दूसरी गलती कैलकुलेशन मिस्टेक, वर्कआउट करना है, खूब क्वेश्चन लगाना है। तीसरी गलती सवाल गलत पढ़ा, अब मैं इसमें मदद नहीं कर सकता तेरी, वो तुझे खुद करनी पड़ेगी। इसीलिए तो बोलते हैं कि खुद से सवाल लगाओ, इसीलिए तो बोलते हैं ऑनलाइन में बच्चे का बैठ के तमाशा देखता है, खुद नहीं लगाता है, इसलिए उससे गलतियाँ होती है, सिलेक्शन इसलिए नहीं होता उसका। ऑफलाइन में क्या होता है, बच्चा खुद करता है, इसलिए वो थोड़ा आगे निकल जाता है बच्चा। ठीक, सिली मिस्टेक्स, सवाल गलत पढ़ लिया, डेटा गलत पढ़ दिया, डेटा गलत टिक कर दिया, ए बी आंसर आया और बी सी पिट कर दिया, पुट कर दिया, ये गलतियाँ नोट कीजिएगा, इस पे काम कीजिएगा। ये गलतियाँ तुम ही सुधार सकते हो, मैं नहीं सुधार सकता यहाँ से, क्योंकि मैंने पेपर नहीं दिया, आपने पेपर दिया, आपने गलती करी, आप संभालो, आप उस चीज को फाइंड आउट करो और फिर उस पर करेक्ट करो।
चौथा टाइम मैनेजमेंट, कहीं टाइम मैनेजमेंट कहीं भी गलती हुई होगी, ठीक, गलत सवालों से पहले भिड़ गए, ठीक। तो ये बेटा था मेरा एनालिसिस। इसमें से I think I really want कि आप में से हर बच्चा 100 मार्क्स तो लेके आए, 100 नहीं तो 90 तो लेके आए, और 90 नहीं तो 70 तो लेके आए हर हाल में, ओनली फिजिक्स। ये कायदे में मैं आपसे उम्मीद करता हूं। फिर भी एक सेफ जोन अगर इस पेपर में बोलूंगा, जो बिल्कुल आसान सवाल अगर मैं बोलूंगा, आई थिंक 30 नंबर बड़े आसान से तुझे यहां आसान दिख जाएंगे, और 30 नंबर तुझे यहां भी आसान, बहुत ही आसान दिख जाएंगे, ओनली डिक्टो फॉर्मूला बेस। तो मेरे हिसाब से 60 से 65 तो आपके हर हाल में मिनिमम आने ही चाहिए। जैसा पेपर का लेवल है, बिलीव मी, मैं आपको डिमोटिवेट नहीं करना चाहता हूं। जिस बच्चे के यहां पर 100 मार्क्स आ रहे हैं वो बच्चा वहां मेन पेपर में 60 नंबर ले आएगा, 60 ले आएगा वो। क्यों? पेपर आसान था ना ये, ठीक, 60 से 50 ले आएगा। और अगर 50 से 60 लेके आ गया, 60 भी लेके आ गया, तो jee ADVANCED में 180 नंबर का मतलब है तो सिलेक्शन की तरफ तो आ रहा है। और जिस बच्चों के 110 है, इसका मतलब वो हाई लेवल ऑफ एक्यूरेसी के साथ खेल रहा है, बढ़िया जा रहा है। जिन बच्चों के 60 है, मैं उनसे बोलूंगा कि अब मेहनत करो बेटा, अभी वक्त है, मेहनत करो, अभी आप बाउंड्री लाइन पर हो, बहुत बाउंड्री लाइन पर हो, ठीक, आप ऐसी बाउंड्री लाइन पर हो, मेहनत करोगे तो एडवांस में सेलेक्ट हो जाओगे, और सपोज नहीं मेहनत करोगे तो पीछे रह जाओगे। मैं पहली वार्न कर रहा हूं, मैं झूठी तसल्ली नहीं देना चाहता तुझे। और कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनके नंबर 30 से ही कम है, 30 मार्क्स भी नहीं लेके आ पा रहे हैं, वो 40 मार्क्स भी नहीं लेके आ रहे हैं दोनों पेपर को मिला के फिजिक्स में। तो <coughs> उन्हें मैं बोलूंगा बेटा jee mains ओरिएंटेड हो जाओ, क्योंकि जो jee mains लेवल के सवाल हैं वो आपसे बन जाने चाहिए। समझ हमारी बात, जो क्लास में छोटे छोटे सवाल कर रहे हैं वो आपसे बन जाने चाहिए, क्योंकि अगर पूरे पेपर में मैं आपसे बहुत लल्लू सवाल अगर आपसे मैं दिखाना चाहूं जो बहुत ही आसान है, चल ये भी टफ है ना हुआ तुझसे, चल ये तो आसान है तो फॉर्मूला बेस था 4 नंबर, ये भी टफ है नहीं हुआ तुझसे, ये भी टफ है नहीं हुआ इससे, ये तो आसान था लिफ्ट वाला 7 नंबर, ये भी नहीं हुआ तुझसे, ये तो आसान था, चल ये भी नहीं हुआ तुझसे, चल मान लिया, चल 7 नंबर, ये वाला ये तो आसान था, चिप, चिपक गए, इंटरनल फोर्स का वर्क मतलब चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, ये कितना, जैसे यहां से तू जोड़ेगा 11 नंबर, ये सिंपल सवाल 11 4 15 नंबर, ये क्लास में कराया हुआ सवाल है। चल मान ले तूने सेंट थॉमस फ्रेम की वो क्लास छोड़ दी थी, ठीक है, चल नहीं मानना इसको भी मैं, ठीक, आगे बढ़ते हैं। ये सिंपल सवाल बता 4 नंबर का, 19 नंबर, आगे बढ़ो आगे बढ़ो, ये सिंपल सवाल काइनेमेटिक्स का, सो सिंपल फॉर्मूला का 19 3 22 नंबर, क्लास में कराया हुआ सवाल 25 नंबर, ये देख काइनेमेटिक्स का सिंपल सिंपल सवाल, ये तो कंधा है ना 28 नंबर, ये सिंपल ग्राफ का सवाल, ये सब कितना बच्चों की तरीके से तुमको बेसिक से उठा के मैं यहां तक लेके गया था। 31 नंबर तेरे यहीं आ रहे हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, इसमें देख क्या सिंपल सा सवाल है, 31 3 34, ये सिंपल देख, 37 छोड़ दिया, नहीं माना मैंने, 37 नहीं माना मैंने, इसको भी छोड़ दिया, इसको भी छोड़ दिया, ये देख थर्टी सेवन चार फोर्टी वन, आगे बढ़ो। ये देख सेंटीमीटर एक्सेलरेशन की वैल्यू सॉल्व भी निकाल, इसे दो तो, तो निकाल ही लेगा भाई। थर्टी नाइन, आगे बढ़ते हैं। ये देख, चल ठीक है, ये भी तू डर गया, चल ये भी तू डर गया। ये देख क्लास का कराया हुआ सवाल है, दो पार्टी तीन पार्टिकल हो गए, ठीक, कितने मार्क, चार नंबर, फोर्टी वन। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। ये देख, चल ये मान के चल आगे बढ़ता हूं मैं, अगला सवाल। ये देख, ये देख, ये देख यार, ये तो क्लास का कराया हुआ सवाल है, फोर्टी फाइव। ये देख वर्क नहीं थ्योरम कितना सवाल है, कितना सिंपल सवाल है ये तो। क्लास, अगर ये सवाल मैं क्लास में करा था आप मुझे पढ़ाने नहीं देते, कितना सिंपल सवाल करा रहे हो, ये एग्जाम मारे तो नहीं कर पा रहे हो। फोर्टी एट, ये देख सेम सवाल हो गया, फोर्टी एट थ्री फिफ्टी वन, पचास नंबर तो कोई भी ला सकता था इस पेपर में, कोई भी ला सकता था, ठीक है। तो बेटा अपनी गलती फाइंड आउट करो, मिलते हैं कल की क्लास में, टेक केयर।